जह हिंद्र साथियों स्वागत है आप सभी का यूटूब चैनल कनहिया जिया सोल्ड में तो दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग यूपी पीसियस प्रिलिम्स एक्जाम जो वर्ष 2022 में आयोजन कराया गया था उसका हम लोग पूरी तरीके से पेपर को साल्ब करेंगे और यह जो है समान अध्यान वन का पेपर है और पूरी तरीके से हल प्रश्ण पत्र है सिरीज नंबर एका ठीक है तो चलिए सुरू करते हैं आज का वीडियो और दोस्ति यह एदि आपको UPPCS के बारे में जानना हो कि इसका एक्जाम कैसे होता है कितने इसमेnh चरण होते हैं ठीक है मुक्हे परिछा में कितने पेपर होते हैं कितने नंबर को होते हैं और कितना नंबर लाने पर कौन सी पोस्ट मिलती है तो इन सब के लिए हमने वीडियो बना दिया है आपको लिंक मिल जाएगा कमेंट बाक्स में या फिर डिस्किप्शन में मिल जाएगा आप वहाँ से जाकर के देख सकते हैं ठीक है और वीडियो को यहाँ पर लाइक कर दीजेगा चैनल पर पहली बार आएं तो सब्सक्राइब करके घंटे के निसान को भी दबा लेना है चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और यहाँ पर जो आप देखेंगे तो उसमें प्रिलिम्स और मेंस का जो सिलेबस रहता है सबी चीजों को हमने वहाँ पर बता दिया है और यहाँ जो पेपर है आज हम साल्ब कराएंगे यहाँ पर आफिसियल आंसर की देख सकते हैं बुकलेट नमबर एका है इस प्रकार से आफिसियल आंसर की पाराधारित आज हम जो आपको solve कराएंगे हुआ है इन सब को आप download भी कर सकते हैं यानि कि आपको PDF मिल जाएगा आप Telegram Channel Kanhiyah.js World टेलिग्राम पर जा करके Kanhiyah.js World सर्च करीजेगा या फिर आपको नीचे description में भी Telegram Channel का link मिल जाएगा वहाँ पर ये सब PDF मिल जाएगी और भी वहाँ पर हम डेली के डेली जो भी करेंट के मुद्दे रहते हैं वहाँ पर अपडेट आप वहाँ होते रहेंगे Telegram Channel पर तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो देखिए यह जो पेपर हुआ था प्रिलिम्स एक्जाम बारह तारिक छटवा मैंना वर्स 2022 में इसका यूजन कराया गया था और यहाँ पर पहला जो प्रशना आपको देखने को मिल जाएगा कर रहा है निम्न लिखित में से असोक का कौन सा सिला लेख धार्मिक संसले सड यानि की समन्वय के बारे में कहता है तो आपको पता होगा कि असोक के कई सारे सिला लेख है उसमें से जो इसका सही जबाब है तो सही जबाब इसका हो जाएगा आपसन नमबर A यानि की बारह में सिला लेख में धार्मिक संसलेसर के बारे में चर्चा की गई है चलिए और देख लेते हैं जो असोक का पहला सिलालेख है पहला ठीक है इसमें वर्डन किया गया है पसु बली की निंदा की गई है और दूसरा की बात करें तो दूसरा सिलालेख है इसमें असोक अपने सभी राज की जो अधि है बाकि यहां पर डीटेल से लिखा है आप यहां पर पढ़ते हुए चल सकते हैं वीडियो को पॉस्ट करके नेश्ट कोश्चन यहां पर दूसरा है करा है कि उत्तर प्रदेश के निम्न लिखित में से कौन सा वन जीव अभ्यारण 1975 में अस्थापित किया गया था तो दूसरे का यहां पर जब हम लोग देखेंगे तो इसका आयोगने आंसर माना है ए ठीक है तो इसका सही जबाब हो जाएगा आपसर नमबरे यानि की कतर्या गाट वन जीव अभ्यारण 1975 में अस्थापित किया गया था नेक्ट कोस्चन है करेंट से संबंदीत है मुल्यवान आई-टी ब्रेंड के संदर्म में निम्न लिखित में से कौन सा कतन सही है पाला कतन दिया है एक्सेंचर वैस्विक अस्तर पर दोहजरबाईस में सरवादिक मुल्यवान आई-टी ब्र वर्ष 2022 में नमबर दूसरे पर है तो यह है जो इसका दोनों कथन सही है तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपसर नमबर यानि कि कथन एक और दो दोनों सही है नेश्ट कोशन यहाँ पर कोशन नमबर तीसरा हो गया आप कोशन नमबर चौथा है कि हमारे द्वारा उपयोग किये जाने वाले उर्जा के अधिकान स्रोत संग्रहित सौर उर्जा का प्रदिनी दित्व करते हैं निम्नलिकित में से कौन सा अंततर सूरी की उर्जा से ब्यू नहीं होता है इसमें सूरी उर्जा का मतलब उससे ब्यूत्पन नहीं होता है तो आपसर नमबर यहाँ पर सही जबाब हो जाएगा ठीक है नेस्ट कोशन है और यूपे पीसियस और अन्नेक जामों का फेवरेट कोश्चन कई बार या परिचाओं में पूछा जाता है और प परियावरण के परिरच्षड यानि की संरच्षड अधिनियम का पारित किया गया था तो इसका जो सही जबाब हो जाएगा आपसर नमबर भी तो इसका जो सही जबाब हो जाएगा आपसर नमबर ए साजन प्रकास ठीक है सजन नहीं रहेगा यहां पर साजन प्रकास रहेगा तो इसका सही जबाब आपसर नमबर ए हो जाएगा निमनलीकित में से वित्तिय वर्स 2020-21 के बजट के समबंद में निमनलीकित में से कौन सा कथन सही है करया बजट का आकार पंच लाग 12,807,702 करोड था दूसरा करया इस बजट में 10,90,787 करोड की कतिपय नई योजनाय भी सम्मिलित की गई है तो देखिए साथमें का जो सई हो जाएगा आपसर नबर यहांपर मिलेगा. आपसर नबर एक मिनट थाक है आपसर नमबर ए करे इसका सब्सक्राइब जाए यानि कि दोनों कथन सही है ऐसा कोस्चन जब आता है कथन वाला तो अक्सर इसमें कथन एक और दो सही जादत और चांस होते हैं यही है ठीक है यदि आपको question नहीं आ रहा है तो इस पर risk ले करके जा सकते हैं ठीक है next question यहाँ पर सुमेलित करने चीज दे दिया सुमेलित से भी बहुत सारे question यहाँ पर बनते हैं और 2013 प्रिलिम्स के लिए आप तयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत यह मतपूर है क्योंकि बहुत सारे question question का pattern पताद चल जाता है कि किस प्रकार का question आ रहा है next teaching यहां पर दे दिया निम्न लिखित में से कौन सा एक सुमेलित है है सही सुमेलित है ठीक सही सुमेलित है यह देखने वाली बात है तो कर ए quién उत्तर प्रदेश जूट नहीं बैए उत्तर प्रदेश में होता है गेहूं असम गेहूं असम में चाय बहुत ज़्यादा होता है गुजरात में चाय गुजरात में चाय नहीं होता है कराय केरल रबड यानि कि केरल में रबड होता है बिल्कुल सही जबाब तो अफसर नंबर डी यानि कि केरल में रबड वाला जो मिलान है या बिल्कुल सही है लेशट्ट कोंस्ट नहां पर का इडी ख्र्षारी या डाई फिनायल ट्राई ख्रॉरो एथेन निकी डीडी टी को यहां एक याएव अपगटनी प्रदूसक ऩाई या फिर जय रहे असाणिक प्रदूसक है या ग्यर प्रदूसक या जह तो सब सक हो हो जाएगा आपसर नंबर ए यानि की अजय वह अब गट नहीं है प्रतूसक है नेस्ट कोश्चन फिर मिलानवाले से दे दिया कहरा है निम्न लिखित में से सूची एक और सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिये गए सही कूट से उत्तर चुनिए त तो आपने देख लिया है तो यहां पर मिलान करेंगे तो सही मिलान यहां पर हो जाएगा देखिए डिडी कर्वे जो थे यहां थे सचीव थे किसके वीडो री मैरी एस्सुसीयेस आंब जो बिदवा विवाद था उसके एस्सूसीयेसन थे एसोसियेशन में सची हुथे ठीक है डेडी करवे साथ और नेक्ट कर रहा है जे इडी बेथुन यह कलकत्ता में कन्या विद्याले की अस्थापना इनों नहीं किया था इस्वर्चंद विद्यासागर्स कलकत्ता में संस्क्रीट कालेज के प्रचारे थे और बी-म मालबारी ब विरुद्द संगर्स प्रारम यहां पर आपसर नमबर यह सही हो जाएगा ठीक है नेस्ट कोश्चन कोश्चन मेरे ग्रामा कि भारत में किस धार्मिक समूं का सरवाधिक भागे नगरी है यानि कि कौन सा धर्म है जो कि सरवाधिक नगरों में निवास करता है तो देखिए बहुत धर्म जैन हिंदू और इसाइं तो इसका जो सही जबाब हो जाएगा आपसर नमबर यहां पर भी यानि कि जो जैन सवदा है इसका ज्यादतर भाग नगरी है ठीक है ज्यादतर लोग नगरों में निवास करते हैं नेस्ट कोश्चन फिर मिलान से दे दिया मिलाना है पहाड़ी परवत और भारती राजों में अवय इस्थिति तो देखिए देख लिजे बटेस्वर बिलारी चीन गोसी तो देखिए यहां पर जो चीन सिंख्रला है यहां आपको मिलेगी मेमार में अगर आपको एक दो भी आ रहा है तो यहां से कोश्चन आसान बन जाता है यहां वाला ठीक है तो चीन सिंख्ला हमको पता थी मड़ीपूर में हो गया अब देखिए बच गया बटेस्वर बिलारी और घोसी चलिए देखते हैं यहां पर कूट दे दिया तो इसका जो सही जवाब है आपसर नमबर डी यानिकी एक मिनट एक का जो है जाएग गोसी हरियाना में ठीक है तो आप यहां पर मिला लिजेगा यह सही है नेक्ट कोचन है करा है कि संयूक्त राष्ट विकास कारिकरम यानि की यू एंडीपी ने निर्धंता की निम्नली के स्रेडियों की पाचान की है कौन सा एक सही है तो आय निर्धंता मानव निर्धंता यहां पर और नेक्ट आपसन है यह तथा भी दोनों और यहां पर कर रहा है उप्यूक्त में से कोई नहीं तो देखिए आपसर नंबर सी निर्धनता की बात की गई थी आय निर्धनता और मानव निर्धनता यह दोने यह जिसके हिसाफ से UNDP जो विकास कारकरम को निर्धारित करता है तो आपसर नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा नेिख्ट कोशचन कारा है सुमेलित करने के लिए तो देख लिजए सुमेलित से कितने ज्यादा कोशचन बनते दो पर रह निम भकी सही सुमेलित है नहीं है ठीक है साही सुमेलित नहीं है इसको मिलान करना है तो देखिए यहाँ पर भारती ऐलुमीनियम कंपणी लिम्टेडियानी की बाल को कोर्बा में है एकदम सही है और यहाँ पर इंडाल इंडाल को यहाँ पर हीरा कुन में या भी एकदम सही है यहाँ पर दे रहा है य तो यहां पर आपसर नमबर 14 का सी है यह गलत है यानि कि यह सुमेलित नहीं है तो यहां पर सही जवाब हो जाएगा तब आखिर कारिया है कहां तो देख लिजिए यहां पर मद्रास इलूमीनियम कंपनी यानि कि मालको मेट्टूर सलेम जिला तमिलाडू में अवस्थित है ठ स्केंडल तो यह क्या था कोवीड अपने चरम पर था निस सो बीस करें 2020 में उस समय क्या था ब्रिटेन में एक से दो लोगों को ज्यादा मिलने की अनुमती नहीं थी उस समय ब्रिटेन के जो परदान मंत्री उस समय थे बोरिश जांसन उनकी पतनी ने एक मतलब पार्टी आ आया था तो उसी के कारड़ यह ज्यादा चर्चा में था और इसी कारड़ बोरिश जांसन को के उपर अभिस्वास प्रस्तावी पेस किया गया था हलाकि वह जीद गये थे तो यह किसे समद्दी था जिसको हम लोग उस समय गेड़ सकेंडल के नाम से दिया गया था तो आप 10 के जो प्रधानमंत्री उस समय थे कोविट 9 के मांदंदों का उलंगल से समद्दी थे तो आप से नंबर 15 में का एस सही जबाब हो जाएगा नेक्ट कोस्टन है यहां पर कोस्टन नंबर आजा भाई सोड ठीक है यहां पर आप देख सकते हैं डीटेल भी है आप यहां पर सकते हैं वीडियो रोक रोकर अने था वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा यहां पर कहरा है नेक्ट कोशन निम्न लिखी तरह जनैतिक दलों पर विचार कीजिए और उन्हें उनकी अस्थापना के कालक्रम में ब्यवस्थित कीजिए तो देखिए यहां पर पा होता है समाजवादी पार्टी के अस्थापना 1991-92 के लगभग में हुई थी और यह सब जो पार्टी है इससे पुरानी है तो दो जो आएगा लगभग लगभग इसको इसमें जो दिया है सबसे ज़्यादा पुराना की बात करें तो बाउजन समाजवादी पार्टी अनिससो चौरासी इसमें इसका अस्थापना वर्स है तो इस प्रकार देखेंगे तो आपसर नमबर सी सही जबाब हो जाएगा ठीक है नेश्ट कोशन सत्रामा का रहा है वर्स 2022 थे इसमें केंद्रिय विश्चु विद्यालेयों में असना तक प्रवेश के लिए एकल खिड की प्रवेश परिच्छा का क्या नाम है तो देखिए उस समय यह चर्शा में था तो इसका जो साही जबाब हो जाएगा आपसर नमबर उन्वेर्सिटी इंट्रेंस टेस्ट होता है नेश्ट कोशन यहाँ पर निर्धंता को एक समाजिक समस्या माना गया है जो कि लंदन में निर्धंता पर किये गए एक सोध सर्वेक्षड का परिडाम है इस सोध के सोधार्ति कौन है तो आठारवे का सई जबाब हो जाएगा कहराए औरंग जेब के सासनकाल की निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए तथा उनको काला नुक्रम में बिवस्तित कीजिए तो देखिए देवराई का युद्ध बनारस के पास सासूजा की पराजय सामुगड की लड़ाए धर्मत की में विजय तो उनिसमे का जो स सामुगड की लड़ाई हुई उसके बाद हुआ देवराई का युद्ध तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा उनिसमे का आपसर नमबर सी सही जवाब हो जाएगा ठीक है तो सी जवाब सही है नेक्ट कोशन यहापर आसान सा कोशन पूर दिया कि केबूल लाम जाओ राष यह उद्यान इस्थित है नेक्ट कोशन यहापर फिर मिलान से दिया और इस बार जो है मासागर और उसका अधिक्तम गहरा बिंद को मुलाना है तो देखिए यह आपने यदि पढ़ा होगा तो यह भी कोशन आसान ही है सब को पता होगा कि मेरियाना ट्रंच कहां पर है प्र अड़ानटिक भाले में जायगा ठीक है और हिन्द मासागर में कौन सा है तो सुन्दा गड़्ण है और आरकटिक में क्या है तो यहाँ पर मुलाय है ठीक है इunn careers मुलायं है तो इस प्रकार से मिलाएंगे तो देखिए एक किसमे का सथा जबाब क्या होगाति आफसर नंबर एक में डी वाला दो में सी वाला एक में और डी वाला चला गया दो में ठीक है तो इस प्रकार से इसका सई जबाब हो जाएगा आपसा नंबर बी कि नेक्ट कोशन यहां पर है यह कि यह कह रहा है कि भारत में 19 के बाद नियंत्रक महालेक परिच्छक की आर्डिट रिपोर्ट का परिच्छड करती है तो यानि कि जो जबाब हो जाएगा आफसर नंबर सी जो लोग लेखा समीती होती है यही रिपोर्ट का परिछड़ करती है तो बाइसमें का सी नेस्ट कोशन है यहाँ पर हम लोग जब देखेंगे कहरा है कि निम्न लिखित जनवरी 2022 के बैस्तिक ब्यावसाइक सहर सुचकांक के अनुसार न सही जवाब हो जाएगा नेस्ट कोशन का रहा है निम्न लिखित में से कौन सा बायो मास उर्जा का सुरोत नहीं है परमाड़ु उर्जा या फिर लकड़ी गोबर कोईला तो देखिए यह तो आसान सा कोश्चन है लकड़ी जो हस्रालोड के क्या बनती बायो मास गोबर भी वाय मैंसे संबंदित है कोईला भी उसी से लेकिन जो परमाड उर्जा है या इससे संबंदित नहीं है आफसे नमबरे इस सही हो जाएगा नेश्ट कोस्चन है निमने लिखित में से कौन सी हरित ग्रिय गैस नहीं है तो देखिए क्लोरो फुलोरो कार्बन है कार्बन डाय अक सुमेलित है तो यहां पर क्ति सारा संबन दीड है उसको मिलान खुरसड कोड़न करना है और सुमिन तो इस स्वामिनाथन यहां पर वर्गीज कुड्यन किसरे सम्भंदित है तो यहां पर अपको सभी नहीं कोश्चन भी यहां पर मिलाने वाला यहां गया तो आपका काम बन जाएगा अभी यहां पर Demokrat हिसाब से लगा देंगे तो एल के जो जहाँ है यहां आ जाएंगे आर्थिक प्रसासन सुधार से संबंदित और मुराजी चले जाएंगे यहां पर बैंको पर समाजिक नियंत्र ठीक है तो इस परकार से आपसर नमबर डिस हो जाएगा नेश्ट कोशन यहां पर पूछ रहा है कि मार्च 2022 में असम मेगालय बिवाद को लेकर हल करने है तो समझाओते पर निम्न लिखित में से किसके हस्ताक्षर किये गए तो दिखिए तो असम और मेगालय के बीच में राज जिसी मा को लेकर कि बिवाद था तो उसमें मेगालय और असम यानी की दोनों राज के मुख्य मंत्रियों ने मिल करके आपस में हस्ताक्षर किये तो आपसन मड़ी यहां पर सही हो जाएगा कराय नीम्ले लिखित में से कौन सा प्रधान मंत्री स्वानिधी योजना के अंतरगत लक्षित समुव है तो यहां पर देखिए प्रधान मंत्री क्या है स्वानिधी योजना तो उसमें काफी चर्चा में था यह फुट बाद विकरेता से संबंदित है तो आपसन नमबर डी यानि कि जो रेडी वाली लगाते हैं सड़क के किनारे उससे संबंदित था यहाँ पर COVID-19 स्कुल ले करके ठीक है इस्ट्रीट वेंडर जिसे काया जाता है पुटवाद विक्रेता नेस्ट कोशन है निम्न लिखित देशों में मानो विकाज सुचकांग 2022 की अधार पर यानि कि तीन चार एक दो यानि कि हांग कांग उसके बाद आस्ट्रेलिया जापान फिर रुसिया ठीक है नेस्ट कोशन यहां पर कुझए कर आया सोउर के अस्तर यहां पर च्क्षेत्र और उच्टे तम ध्वनी स्वर की इससे मिलान करना है तो देखिए सांथ जब ने रहती है तो इसमें सबस्यादा डेसिबल की ध्वनी उतन होती है तो आम यहांसी उतनुले आछ सबसे कम सांत में उत्पन होगा तो 50 decibel लगा देंगे डीबी का अरत होता है decibel या धोनी कुमा अपने की एक प्रकार की 1 आई है तो बी का देखिए वन कोई मिल रहा है तो देखिए यहां पर हमें बी का वन मिल गया अपसर नमबर सी में ठीक है और यहां पर इस प्रकार से एक मिनट अध्योगिक छेत्र आपसन नमर डी में भी वही सेम चीज़ती आए तो यहां पर मिला लेंगे हम लोग देखिए आवासी शेत्र में दिन के समय द्वानी 55 होती है सांत छेत्र सांत छेत्र में 50 और अध्योगिक छेत्र में 75 से 70 के करीम और व्यापारी छेत्र में 650 त परकार से सक विजय के संदर्म में सबसे सबल प्रमाण इस नरेश की रजयत्मुद्राएं हैं दूसरा कराए इन मुद्राओं की तौल लगबग 34 ग्रेन हुआ करती थी तो देखिए हमने कहा नहीं इसमें अधिकतर कौन से कूट सही होते हैं एक और दो दोनों तो आपसा नमबर ए यहां पर सही है 31 का ए नेस्ट कोश्चन यहां पर 32 कोश्चन टीम माल्थस ने दम माल्थ पुसेजन ठेयोरी नामकप्रसिद सिद्धान्थ को परतिपादित किया जो किसे संबनदित है तो यह अभर आपको पता होगा कि माल्थस ठेयोरी यह जन संख्या से संबनदित है तो यहां पर आपसा नमबर इसका ए सही जबाब हो जाएगा ठीक है नेस्ट कोश्चन यहां पर काहरा है नीचे दो कथन दिये गए हैं और एक कथन है और दूसरा उसका कारण है इसको देखना है तो काहरा है अभी कथन आगरा और दर्जलिंग एक ही अच्छांस पर इस्थित है ठीक है अब उसके बाद यहां पर एक मिनट और यहां पर जो दूसरा यहां पर उसी में है किन्तु जनवरी में आगरा का तापमान 16 डिगरी हो जाता है और दर्जलिंग का तापमान 4 असेलसियस होता है और इसका कारण दे रहा है उचाई के साथ तापमान घटता है तथा विरल वायू के कारण मैदानी प्रदेसों की त तो कोस्टन नमबर काण साथा प्र chir chir 10 ठीक तो तैस सका जो आपसर नमबर यहां पर हम देखेंगे तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपसर नमबर वी ए झाए और यहीं सही व्याख्या करता है आई अप जारा इसरीगां कॉप आला इसनले 35 और नेक्ane कोस्टन नमबर यहां पर पादप रोग दे दिया और कारक इसको मिलाना ए तो देखिए जो आलू का क्रिश्नकांत रोग होता है यानि कि जब आलू हम कारते है तो उसमें बीच में काला निकल जाता है वह किसली होता है तो उसमें एकção की कमी होती है तब ऐसा होता है और गेहूं का साहू रोग गन्य में लाल सरण रोग जो देखेंगे तो इसका चलिए देखते हैं 34 में का सही जवाब हो जाएगा आपसर नमबर D यानि कि A को हम लोग 3 में मिलाएंगे जो घटे नासर होते हैं या जिवाडू होते हैं और यहां पर B का चार में गन्य का लाल सरण रोग कवक यानि की फूई के कारण होता है और गेहूं का साहू रोग कीट के कारण होता है तो आपसर नमबर यहां पर D सही जवाब हो जाएगा ठीक है नेस्ट कोशन करा है 2022 और 2022 और 2022 और 2026 रहना चाहिए यहां ठीक है तीन हजार नहीं रहेगा दोहजार शब्वीस में प्रस्तावित राष्टमंदल खेलो के संदर्म में निम्न लिखित में से कौन साक्का थन सही है करा है जुलाई अगस्त 2022 में राष्टमंदल खेलो कायोजन बर्बिंगम इंगलेंड में होगा बेलकुल सही करा है दोजार शब्वीस में राष्टमंदल खेलो कायोजन विक्टोरिया अस्ट्रेलिया में होगा तो 35 में का सोच सही जबाब है हो जाएगा आपसन नमबर ए यानि कि कथन एक और दो दोनों कूट सही है नेश्ट कोश्चन यहापर सनी ग्रह के वाई मंडल में निम्न लिखित में से कौन सी गैस सबसे अधिक मात्रा में पाई जाती है कारबन डाइक्साइड नाइट्रोजन सल्फर डाइक्साइड या फिर मिथेन तो इसका जो सही जबाब हो जाएगा आपसन नमबर डी यानि कि मिथेन गैस सरवादिक मात्रा में पाई जाती है नेश्ट है वर्स 1985 में गंगा एक्सन प्लान पर्योजना प्रारम करने का मुख्य उद्देश से क्या था तो इसका जो सही जबाब हो जाएगा सही तीसमे का आपसन नमबर सी ठीक है इसके जल को केवल प्रदूसर रहित करना इसका मुख्य उद्देश से था कब सुरू किया गया था तो 1985 में इसको भी आप लोग याद रख लीजिए नेश्ट कोशन है नीचे कथन दिये गए हैं और एक अब कथन ए है और दूसरा उसका कारण है इसको मिलाना है कथन ए सम्वीदान संसोदण भारत के अस्थानिय असासन के इतियास मैं एक आधार अस्थम के रूप मैं जर जाता है कारण दे रहा है सम्वेदान ने पंचायतों कि अतिपेक्षित सम्विदानिक दरजा पदान किया तो देखिए इसका जो सही जवाब हो जाएगा और तीसमें का इसका आपसर नंबर बी होगा यानि कि कथन ए और आर दोनों सही हैं और आर एकी ब्याख्या करता है कोश्चन नंबर 49 यह कह रहा है भारत के किस राज जिने स्वक्ष जल एवंग जल सुरच्छा के लिए देश का प्रथम डिजिटल वाटर डेटा एक्वेरियम का अप्रेल 2022 में सुभारम किया है तो इसका जो सही जबब हो जाएगा आपसर नंबर सी ठीक है यानि कि करनाटक राजे इसकी सुरुआत किया सत्य सोजक समाज के संस्थापक कौन थे जिनका प्राथमिक जो रसत्य की खोज पर था तो सत्य सोजक समाज के संस्थापक थे ज्योतिबा राओ फूले सूची वन को सूची दो से सुमेलित करना है तो देखे यहाँ पर जैव आरची चेत्र है और राज्य है तो देखे मानस कहाँ पर है मानस यहाँ पर असम में है सुन्दरवन पस्चि मगाल में मिल जाएगा और नंदा देवी यहाँ पर कहां मिलेगा नंदा देवी नंदा देवी मद्ध प्रदेश में मिल जाएगा ठीक पर जो नंदा देवी है ठीक है नंदा देवी यहाँ पर उत्तरा खंड में जाएगा ठीक उत्तर प्रदेश नहीं यहाँ पर उत्तरा खंड रहेगा और पंच मड़ी चला जाएगा मध्य प्रदेश में तो इस प्रकार से यहाँ पर देखेंगे मानस असम सुंदर्वन मुख उत्पादक है तो यहां पर सई बहुत जाएगा आपस नमबर सई यानि कि खनी स्देल का उत्पादक है मिमार का यह वाला चेतर नेक्ष्ट कोश्ण है उत्तर प्रदेश में एक जन्पद एक उत्पाद योजना का आधार निम्नलिखित में से यहां पर सुमेलिट करना है कि कौन सा कहां एक मिनिट यहां देखिएगा सही सुमेलित नहीं है ठीक है बाकी सब सुमेलित है लेकिन कौन सा सुमेलित नहीं है तो यहां पर अमेथी में मूझ उतपादन होता है सबको पता है आगरा में चमणे का उतपादन प्लस पेठा का उतपादन होता है और यहां पर गौतम बुद्धनगर में रेडिमेट कपड़े बनते हैं लेकिन यहाँ पर जो आपसर नमबर भी बागपत है बागपत में लकड़ी के खिलाओने नहीं बनते हैं ठीक है और यहाँ पर देख सकते हैं 24 जन्वारी 2018 को इसको शुरू किया गया था और यहां का प्रमुक उत्पाद को वन प्रोडक्ट के तहत पर सुमेलित करने वाला बहुत पूछा जाता है पीसेस वाले एकजाम में यूपी के देखिए यहां पर क्या मिलाना है भवन और निर्मार करता तो चलिए मिलाते हैं तो देखिए कुछ चीजे सब को पताऊंगी देखिए जैसे अड़ाई दिनका जोपड़ा कुतुबुदीन एब। ने बरवाया था सबको पता है लाल महन यहां पर किस ने बर आयो था तो लाल महन बरऊर महल जो बनवाया था यह तो यहां पर लाल महल को बूद जी से दे दीजिए और यहां पर निस्ट देखेंगे और जमात खाना मस्जिद अलाउदीन खिल जी ने बरवायत हो तो आपसर नमबर सी यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा नेस्ट कोश्चन है जन सांकिकी या लाभांस क्या है क्या है तो यह 15-69 वर्स तक की कारेसिल जन संक्या को जन सांकिकी या लाभ कहा जाता है आपसर नमब करना और को से सोमिलित करना आ है तो 33 अन्सूची और देखते हैं यहां पर मिलेगा है चारते साहतुषी साथ्वी अन्सूची और 8 वी अन्सूची तो 8 वीं Listen Up를 से सबसे पहले मिला देजिएं ठीक है और 4 यहांपर किया मिल जाएगा संग तथा राजी छेत्रों का उलेक है त्रिती में क्यायफ सपत का प्रावधान है और यहां पर चतूर्थ में राजी तथा संग राजी के छेत्रों के अस्थान का आवंटन है और साथवी अंसुची में संसद और राज विधान मंडलों द्वारा बनाई गई वीदियों का विशा है और आठवी अनसुची में भासाएं को रखा गया है नेश्ट कोशन यहां पर फिर मिडाल करने वाला दे दिया यहां पर भारत की जलपरपात और अवय स्थिति इसकी ग्यात करनी है तो देखिए पलानी की पलानी जलपरपात कहां पर है तो यह हिमाचल प्रदेश म तो देखिए दूद सागर गोवा में है और यहां पर पलानी हिमाचल प्रदेश में पलानी की पाड़ियां भी यहां पर प्रसिद है और बरकाना करनाटक में और खंदाधार यहां पर ओडिसा में है तो आफसर नमबर यहां पर इस परकार से सही हो जाएगा नेस्ट कोश्चन फिर मिरान करने वाला दे दिया कह रहा है बलवन तरह महता समीती 1997 में सही है और असोक महता इसके 20 साल बाद आई थी 1977 सही है LM सिंदवी 1986 में आई थी P के धंगुन समीती लाश्ट में आई थी 1988 में तो यह तो एकदम सिंपल A का 1 में B का 2 में C का D में और C का 3 में और D का 4 में तो आफसर नमबर A यहाँ पर सही जबाब हो जाएगा नेस्ट कोश्चन है निमने लिखित में से कौन सा नगर इराक की सुनी त्रिकोड का भाग नहीं है ठीक है तो 49 में का जो सही जबाब हो जाएगा आफसर नमबर जो है D यानि कि जो बासरा है या फिर बासरा काते है या त्रिकोड सुनी भाग का नहीं है नेस्ट कोश्चन है आपर कोश्चन नमबर पचासमा का रहा है अप्रेल 2022 में निमने लिखित में से कौन सा तंजानिया की पहली महिला अध्याच यानि कि प्रेसिडेंट बनी थी या फिर बनी है तो इसका जो साइजवाब हो जाएगा कौन बनी है देखते हैं इनको तो यहां कर बनी है सामिया सुलूह हसन ठीक है नेस्ट कोश्चन या पर है वर्थ 2022 के प्रारम्वे में इस पात उत्पादन में विश्व में सबसे उपर रहा इस पात यानि कि इस टील उत्पादन में सबसे नंबर वन रहा तो चीन जो है सबसे नंबर वन पर रहा नेस्ट कोश्चन बावनवा फिर मिलान से दे दिया तो चलिए मिलाते हैं राष्टी ग्रामीड स्वाष्ट मिशन वर्से 2005 में आया था और स्वर्ड जैनती ग्राम स्वरवजगार योजना 1999 में आया था और निन्यानबे ही रहेगा ना एक मुट यहां पर देख लेते हैं हम लोग तो देखे यह आवाला जो है यूपी पीसीएस प्री 2022 एक मिट तो देखे बार अप्रेल 2005 को राष्टी ग्रामीड स्वास्त मिशन याने की नहारेम की शुरुवात की गई थी और 15 अगस्त 1995 को सामाजिक सहायता कारेक्रम की अस्थापना की गई थी और एक अप्रेल 1999 को स्वर जयन्ती ग्रामीड स्वारोजगार की यह स्थापना हुए थी और 25 सितंब वर्श 2001 को संपूर ग्रामीड रोजगार मिशन की अस्थापना की गई थी ठीक है तो संपूर 2001 में यह चला जाएगा और यहांपर कर राष्टी सामाजिक सहायता निस पंचान में ठीक है तो इस प्रकार से आप लोग आपसन मिला लिजेगा नेश्ट कोश्चन याप रहे करा है निम्न लिखित में से किसने जनवरी 2022 में आयूजी तिससा यद मोदी अंतराश्टी टूनामेंट में महिला एकल का खिताब जीत लिया है तो जो पीबी सिंदू थी इनोंने महिला ओपन का किताब जीत किया था इसके साथ साथ सिंगापुर ओपन भी इनोंने ही जीता था नेश्ट कोश्चन याप रहे उस्मा गत्की यानि कि थर्मो डायनमीक रूप से कारबन का सबसे इस्थिर रूप कौन सा है तो इसका जो सबसे इस्थिर रूप है ग्रेफाइट ठीक है ग्रेफाइट आफसर नमबर डी एकदम सही जबाब है निश्ट यहाँ पर कर रहा है निम्न लिखित में से कौन सा अस्तंधारी अंडे देता है तो मिलाइए भाई कौन देता है लोरिस हैज हाग एकदी ना कंगारू एक के आफसर तो हमें याद है तो देखिए यहाँ पर जो सही जबाब हो जाएगा पच्पन का आफसर नमबर डी यानि कि जो एकदम है यहाँ अस्तंधारी आए और अंडे भी देता है ठीक है तो आफसर नमबर डी सही जबाब हो जाएगा नेश्ट कोशन यहाँ पर है सिंदू गाटी कि सब्विता के किस पुराश्थल से नाव के चित्र या नाव के चित्र या माडल प्राप्त हुए है ठीक है तो यह मोहन जो डड़ो तथा लोथल से प्राप्त हुए है तो आफसर नमबर यहाँ पर डी सही जबाब हो जाएगा नेश्ट कोशन यहाँ पर कह रहा है या भी कूट से दिया मिलाना है उत्तर प्रदेश के निमनलिकित नगरों पर विचार कीजिए तथा जनसंख्या के अधार पर उन्हें अवरोही क्रम में ब्यवस्तित कीजिए तो चलिए ब्यवस्तित करते हैं हम लोग तो देखिए इसका आफसर नमबर डी सही हो जाएगा 57 का और यहाँ पर हम लोग देखेंगे तो इस हिसाब से कानपुर और उसके बाद लखनव उसके बाद यहाँ पर गाजियाबाद और आगरा अवरोही क्रम में आएंगे नेश्ट यहाँ पर कारा है भारत के सरवादिक जुआरियस सक्ति उत्पादक तटी ये छेतर निमनलिखित में से कौन सा है इहाँ पर जो आयोगने कोश्चन सही माना है खंबात तट कहां पर है तो यह जो गुजरात वाला इसा है वही नीचे है खंबात तट तो आपसंशन नमर यहाँ पर दी तही सही जवाब हो जाएगा नेश्ट यहां पर है जल जीवन मिसन योजना किस वित्तिय वर्ष के केंद्रिय बजट में घोसित की गई थी तो आयोक द्वारा इसका सही उत्तर आपसर नमबर सी करा गया है यानि कि 2021 की स्पाइस ठीक है नेश्ट यहां पर कोश्चन दिया है निमनलिकित गटनाओं पर विचार कीजिए तथा उनको उनको क्या करना है उनको काला नुक्रम में बेवस्चित करना है तो देखिए गदर पाठी के स्पापना चिटगाओं यह कब गवा था 1930 में हुआ था और बर्लिन में इंडियन इं न यहां पर यहांब कांड सबसे फाली क्या था स्षaz घाम यहां पर बर्लीन में इंडिपेंडेंस कमेटी बन थी और उसके बाद यहां केंड़ी ऐसेंबली में बंड और सबसे लाश्ट में चिटगाहों पर मोखर फशापा बना था सूरुने से गर समासास्त्रियों में से किस ने ग्राम में नगरी करड यानि कि अरबनाइजेशन का विचार को विस्तार से बताया है तो इसका सही जबब हो जाएगा कोविड-19 के लिए दिया जाने वाला सीनो वैक क्या है तो सीनो वैक क्या है एक प्रकार का संपूर वायरस का टीका तो आपसन नमर डी यहां पर एकदम सही जबब है निमनलिखित में से किस आपरेशन के अंतरकत भारत सरकार द्वारा भारत के मेडिकल चात्रों को यूक्रेन से भारत लाया गया था तो काफी सुर्कियों में था आपरेशन गंगा इसका सही जबब हो जाएगा तो यहां पर हम लोग देखेंगे तो आपरेशन गंगा आपसन भी एकदम सही जबाब है ठीक है आप लोग एक कमेंट करके बताएए का जो अफगानिस्तान में सरडार्थी भज़े थे उसको उनको किस आपरेशन के तहत बाहर निकाला गया था ठीक है आपको कमेंट में इसको बताना है किसका कारक है तो यह जो कारक है यह काली खासी का कारक है आपसन नमबर सी यहाँ पर सही जबाब हो जाएगा ठीक है कि नेश्ट कोस्चन यहाँ पर है आयोक के उनसार आपसन नमबर यहाँ पर 63 में का सी कहां गया 64 कोस्चन का आपसन सी सही है ठीक है यहाँ पर देखिए यहाँ फेवरेट कोस्चन एको मार्क पूछ देता है कभी-कभी और एक और इस प्रकार से मार्क होता है पिछली बार कोस्चन पूछा गया था तो किस उत्पादन को इको मार्क दिया जाता है इको जहां पर भी आ जाए इको मतलब इको लाजी अब खोज लीजिए 65 का आपसन नमबर डी यहाँ पर मिल जाएगा जो कि पर्यावरण से यानि कि इको लाजी से मित्रवत बेवार रखता हूँ उ दे दिया द्रसन दे दिया तो देखिए मिलाते हैं तो देखिए जो रामा नुज थे वह व्सिष्टा द्वईत के संस्तापक थे यानि पिसिष्टा द्वईत द्वध संके और यहां पर बरल्लबा चारे हमें मिलेंगे तो यहां पर देखेंगे हम लोग एक सेंडाए municipalं गैश्यट का जो आपसर नमबर हम देखेंगे तो भी सई हो जाएगा निश्ट कोश्चन है सवर उर्जा को विद्दूत उर्जा में किसके द्वारा परिवर्तित किया जाता है तो 67 का सही जवाब हो जाएगा आपसर नमबर V यानि कि जहां पर V फोटो लग जाए ठीक है फोटो वोल्ट आए या फिर फोटो लग जाए तो वह सवरूर्जा से सम्मंदित होता है आपसर नमबर V इस प्रकार सही जवाब हो जाएगा केंदरी परियावरण वन जलवाई परिवरतन मंतरा ले भारत सरकार ने डालफिन डे मनाने की गोशड़ा कब की है तो आफसर नमबर इसका ए यानि कि 5 अक्टूबर को इसकी गोशड़ा की गई है मतलब 5 अक्टूबर को मनाया जाता है तो आफसर नमबर A यहाँ पर एक ने Central Cult कोशन यहाँ पर याँ डेंगी बुकर निम निकिती में से किस मच्षड के कातने से होता है तो है जेंगी बुकर एठीज यहमादा मादा नहीं नर ठीक है एक विसाड़ो जनतर हो गए डेंगु विसाड़ो एडीज एजिप्टी नामक मादा मच्छर के द्वारा प्रसारित होता है एक तो मादा मच्छर के काटने से होता है यहां पर कोश्चन है हिंदूस्तान समाजवादी प्रजातंत्र संग यह देखे कोश्चन उसमें थोड़ा या तुर्टी पूर्ड था इस परकार का कोई संगठन नहीं था एक था यह एस आरे यानि के हिंदूस्तान सोचलिस्ट रिपब्लिक एसोसियेशन यहां पर थोड़ तुर्टी पूर्ड था यहां पर इसको मिलाना है कि राज में कितनी विदानसभाद सीट है कौन सा सुमेलित नहीं है तो देखे उत्तर प्रदेश में चार सो तीन सब को पता है बच्चे बच्चे को गोवा में 40 है यह भी पता है उत्तरा खंड में 70 है यह भी पता है लेकि लीजिए नेश्ट कोश्चन यहां पर प्रकास रसानिक धुंद में सदय वो होता है क्या होता है बाकतर का आफसर नमबर ओजोन यानि की प्रकास रसानिक धुंद में ओजोन होता है फोटो केमिकल स्मॉक ठीक है यहां पर कह रहा है 200 खुसीहाल सुचकांग 2022 ठीक है तो यह ौ Tapasanne पर फाद सब्सक्लिद करने तो कितना सारा कोश्चन इसमें पूछा जाता है तो सुमेलित नहीं यह फिए यहां पर भी देखना है तो लेंस की शंता माजूल में होती है तो यहां पर आपसान नंबर सी एक मिनट आपसान नंबर सी यहां पर गलत हो जाएगा रेडियो एक्ट्व पदात की सक्रीता की उरी से नहीं बल्कि ना पा जाता है किसे बेकुरेल से नेश्ट कोशन यहां पर करा है कि निमनलिकित में से किस इस्टूप के आर्यक अस्तंब वाले मन्च की विशिष्टाएं मिलती है आर्यक अस्तंब दे दिया तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपसन नंबर डी यानिकि जो अमरावती है इसका अज़फ्टर वाले मन्च से मि कानून का पारित किया गया था तो इसका सईजब हो जाएगा आपसर नमबर एव निसो च्यावे में यह कानून पारित किया गया था नेस्ट कोश्चन है यहाँ पर मार्च 2022 में प्यूटो रिको में आयुजित मिस वर्ल्ड 2021 की विजयता निम्न लिखित में से कौन थी तो इसका कौन थी तो यहाँ पर मिल गया आपसर नमबर एक को रिलियो ना बिला उसका विजयता थी नेस्ट कोश्चन यहाँ पर है यहाँ पर देख लिजिए का उस सतर्मा संस्क्रण था और इहोंने यह खिताब जीत लिया था नेस्ट कोश्चन यहाँ पर है निम्न लिखित में से कौन सा सतत्त विकास लच्च यानि कि यश्डीजी है तू 2030 तक लक्ष प्राप्त करने का लक्ष नहीं तो देखे गुर्वत्तापुर सिच्छा सुने भूग लैंगिंग समानता अंतरिच अनुसंदान तो यह सब हैं लेकिन जो अंतरिच अनुसंदान है यह नहीं तो 78 का सईजवा हो जाएगा आपसा नमबर सी अब बढ़ते हैं नेक्ट 79 का रहा है निमनलिकित में से कौन सी नदी घाटी बेसिन छे तरफल की द्रिष्ट से सबसे बड़ी है तो पढ़ते हैं आपसं देखें नर्मदा कावेरी तापती महानदी तो क्या देदिया घाटी बेसिन यानि कि कोई नदी बह रही है यदि उसकी सहायक नदी भी आए तो इस सब को इसमें काउंट किया जाएगा इस इसाफ से देखेंगे हम लोग तो महानदी नंबर वन पर आ जाएगी इस आपसन के इसाफ से तो आपसन नंबर डी या सही जवाब हो जाएगा और महानदी बेसिन का विस्तार भी देख लिजिए चातिस गड़ उस्या परियावरण के लिए खतरा है तो देखें या भी कोश्चन गुमा फिरा के कई बार यूपी पीसियस की परिछाओं में पूछ लिया गया है तो एक बार पूछा था परिस्थित्की का अतंगवादी विरिच किसको काते हैं तो सेम यूके लिप्टस यानि कि जिसे हम लोग सब्सक्राइब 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 लोग सब्स से किसने चिंता मड़ी भट द्वारा रचित संस्क्रित ग्रंथ सुक सब्तती का फार्सी में अनुआत कर उसका नाम तूतिनामा रखा था तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा आपसर नंबर सी जो यहां पर ख्वाजा जियाउदीन नक्खावसी थे इन्हों ने यह किया था किस संविधान संसुधन के द्वारा दिल्ली को राष्टी राजधानी छेत्र का दर्जा दिया गया था तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा आपसर नंबर भी जो 69 वा यानिक 59 संविधान संसुधन था इसके साथ इसको दर्जा दिया गया था कब हुआ था इसको भी पंप से निकालते हैं तो जो आर्सैनिक होता है ठीक है तो यह जल में घुल जाता है तो एक प्रकार के जहरीले जैसा जल बहुत हानिकारक होता है तो कहां पर मिलता है सबसे ज्यादा तो यहां पर हो जाएगा बंगलादेश बंगलादेश और वाला वह यह सब चेत्र हो गया या सब क्या है या सब थोड़े दसे हुए चेत्र यानि कि नीचे चेत्र है इसलिए बाड़ वगएरा वहाँ पर ज्यादा देखने को भी मिलती है तो चवरास्वी का सही जबाव आपसे नमबर एफ हो जाएगा कि नेश्ट कोशन है पचासी काय रहा है कि निम्नलिकित में से किस अस्थान पर बिस्तो स्वास संग्ठन डबलू या चुप परम परागत आउसादी का बैस्विक केंद्र अस्थापित करने जा रहा है ठीक है तो इसका देखे सही जवाब हो जाएगा पचासी का आफसन नमबर B यानि कि जाम नगर भारत में इसका स्थापना होने वाला है नेश्ट कोश्चन है तोड़ा तेजी में चलेंगे वरना वीडियो बहुत यह लंबा हो जाएगा करा कथन यानि कि किर्सी चेत्र में छूटे फार्म सबसीडी के संद्र में निम्न कत्रों पर विचार करना है तो एक बार आप लोग पढ़ लीजेगा इसका जो सही जवाब हो जाएगा आफसन नमबर D यानि कि सुरी एक मिस जो है आफसन नमबर C होगा आयोग के आफसन ए और डी यानि कि एक और चार इसमें सही जवाब होगा ठीक है नेस्ट कोशन है आपर देखते हैं हम लोग जोतिवा फूले किस से सम्बंदित थे तो जोतिवा फूले जो थे जाति वीरोधिं आंदोलन से सम्बंदित थे ठीक नेस्ट कोशन देखते हैं 88 हम लोग उत्तर प्रदेश दिवस कब मनाये जाता है तो 24 जनवारी को मनाये जाता है उत्तर प्रदेश दिवस 88 का डीज सही जवाब हो जाएगा 89 देखते हम लोग यहां पर साही कूट का चैन करना है तो देखिए यहां पर केरिया जो जंजाती है किस राज से सम्बंदित है तो 89 का साही जो बहुँ जाएगा आपसर नमबर एक और चार साही सुमेलित है यानि केरिया ओटिसा में है और यहां पर चार पालियान तमिल नाडू में है ठीक है पालियान और एक पालियान इस प्रकार से दो जंजाती एक नाम से प्रोनॉंसेशन दोरों का लगबग एक सा होता है तो आयोग ने 89 का आपसर नमबर ए सही माना है ठीक है नेस्ट कोश्चन यहां पर हम लोग देखेंगे कर रहा है कि SPS LBS एक वित्तिय समावेशन के लिए भारत सरकार दोरा उठाए गए आर्थिक उपायों में से एक है इस परिप्रेक्ष में LBS क्या है तो देखिए 90 का सही जबा हो जाएगा आपसर नमबर ए यह एक अग्रडिय बैंकिंग योजना है नेस्ट कोश्चन यहां पर यह भी कूट वाला दे दिया क्या करना है इसको सही उत्तर चुनी है ठीक मिलाना है तो देखिए राग माला एक अनवेवा कोश्चन है इक आनवेवा का आपसर नमबर 2 यहां पर सही होगा यानि कि तीन चार एक दू राग माला जाएगा पुंदारिक विठ्रेल में और यहांपर रस्त कौमिदी जाएगा स्रीकंट में और यहां पर राग विरोध जाएगा सोमनात में और चतुर दंडी प्रकास की जाएगा वेकेंट ट्रमन में तिक आयोग द्वारा सही उत्तर आपसर नमबर बी है नेश्ट कोशन यहां पर बान वेवा दे रहा है नीचे दिये गए योगिकों में कौन सा एक प्राकृति गैस का मुख्य आवया है तो मिथेन यह भी कोशन कई बार पूछा गया है तो मिथेन इसका सही जवाब हो जाएगा तीरान वेवा कोशन का रहा है पिर्तवी का वाई मंडली वाई मंडली लिमनलिकित में से किसके द्वारा तब्त होता है तो दीर गत्तरंग अस्थली वीकेरियल के द्वारा तब्त होता है बिमश्टेक से यहाँ पर question दे दिया और यहाँ भी कूट वाला दिया है बिमश्टेक के संदर्व में निम्न लिखित में से कौन सा कतन सही है पीम नरिंदर मोदी ने पांचवे बिमश्टेक सिकर सम्मेलन को 30 मार 2022 को संबोधित किया था और दूसरा है पांचवे बिमश्टेक सिकर सम्मेलन के अध्यक्षता भारत ने की थी तो 94 का जो सही जबाब हो जाएगा आफसर नमबर B केवल A कही है ठीक है 94 का आफसर नमबर B केवल A कही इसा ही बाकि इसकी अध्यक्षता भारत ने नहीं की थी यहां पर नेस्ट कोश्चन देखेंगे 1500 कोश्चन है टोटल 1500 कोश्चन पूछा जाता है तो 95 कोश्चन है निमने लिखित में से वाचर से दविकास परियोजना भारत की केंद सरकार द्वारा परायाुजित है जिसका उद्देश अध्यक्रामीड आबादी को पानी के संरचण के लिए सक्षम बनाना है तो यह जो हर्याली योजना है और हर्याली एक प्रकार की योजना जिसे दिल्ली सरकार द्वारा यहां पर सुरू किया गया था नेस्ट कोशन आपर कूट वाला कोशन वाई बहुत है पूछता है यहां पर तो देखिए अभी कतन एक दिया है बो मद्य सागरी जलवायू के छेत्रों में वर्सा सीत रितू में होती है कारक गर्मियों में ए सुस्क अस्थली हवाओं के प्रभाव में रहते हैं तो च्छान कि जलिया वाला बाग अत्यकांट के विरोध में किसने ब्रिटिस सरकार की नाइट होटी की उपादी लवटा दी थी तो रविंद्र नाट टाइगोर ने लवटा दी थी नेस्ट कोश्चन है हिस्थ पर्वस्त इंकलाओं में हिमाल इपर्वस्त रेडि आविश्थित निमलकित हिमाले पर्वस्त रेडि अविश्थित है तो 98 जो चाहिज भाव हो जाएगाookie देखेज चो लोहाथ से अन्ना मलाई देखिए अन्ना मलाई तो यहां पर आ जाएगा पश्मी गाट पर ठीक है अन्ना मलाई यहां पर आ जाएगा तो यह पश्मी गाट केरल साइड हो गया और सिरुमाली कहीं है ठीक है तो यहां पर हिमाले स्रेडी में एक और दो तो यहां पर आफसर न सरस्ट में और यहां पर देखेंगे यूसूब बनाम बंबई यहां पर केशवानंद भारती बनाम केरल राज 1973 में चित्र लेखा बनाम मैसूर राज तो इसमें क्या देखना सरोच नियाले द्वारा वाद में प्रतिवादित की गई तो तो यहां पर सही जबाब हो जाएगा आपसर नंबर सी केशवानंद भारती बनाम केरल राज और बढ़ते हैं कोश्चन नंबर समय क्यों देखे समा कोश्चन क्या दिया है कथन और कारक दे दिया है अब कथन एक करा बिस्स में चीली तामबे का प्रमुक उत्पादक है कारक दे दिया है उत्तरी चीली का एंडीज छेत्र पोर्फिरी तामबा के विसालतम और यहां कोश्चन नंबर समय का जो आयोग ने उत्तरमाना है आफसन नंबर बी यानि कि ए तता आर दोनों सही है आर एकी सही ब्याख्या करता है ठीक इस पर न जाएगा यह तू नेक्ट कोश्चन यहां पर है सूची वन को दो से सुमेलित करना है दे रहा है तलार मतलब यहां पर अधिकारी दे दिया है और कारे दे दिया है तो देखे तलार पटकोल सहधापती तो यहां पर देखेंगे हम लोग अधिकारी जो थे तो देख लिए तलार किसे कहते थे रातिर सुरच्छा कर्मियों का अधिकारी था पटकोल ग्रामीर कर वसूली करने वाला अध तिपती चोरी डखैती के मुकतमे का दिकाई था और बलाधिप चुंगी का सुरच्छक था नेश्ट कोश्चन या पर इसको भी मिलान करता है करना है और विजेता नगर से ठीक है तो चलिए देखते हैं तो देखिए संस्कृति यानि की कल्चर इंदावर और चंडीगण सासन वडोद्रा समाजिक पालू तिरुपति और नगरिय परियावरण भोपाल तता चेना इसका सही जवाब है एक सो तीनवा कोश्चन है का रहा है दुद्वा राष्टी उद्यान उत्तर प्रदेश के नि पार्क यहां पर दिया शंबीट संपीडित प्राकृति गैसी यानि कि सीनजी मुक्यतया किस से बनी होती है तो इसका जो आयोग ने उत्तर माना था तुर्के में निस्तान माना था लेकिन जब आप लोग मैप देखेंगे मैपिंग वाला यदि आपने क्लास लिया है तो यहां पर देखेंगे काराकृम मरुस्तल जो है सी और डी यानि कि दोनों देशों में फैला हुआ है अब जब दोनों आप संदेधिया तो यहां पर स्वी और काराकृम किरिश्टान नहीं यहां पर कजाकिस्तान होगा ठीक है तो यह दोनों सई होना चाहिए एक्सोपाच म का 106 यहां पर देखेंगे का रहा है कि अलाउदिन खिल्जी ने निम्लिकित विज़ों का काला नुक्रम विवस्तित कीजिए यानि कि अलाउदिन प muutराने कि इस प्रम में राजियों कर जीता तो सबसे पहले अलाउदिन नेजीता था क्या जीथा घुजरात ठीक है और यहां पर गया था रट पर देख लेते हैं अलावदिन खिली ने सबसे पहले गुज्राद जीता था 1299 में में फिर नाड़ा थंबाउज जीता था 1301 में फिर चित्तोड यानिकि जो पदमावतिरानी वाला कहानी है 1303 में हुआ था और वारंगल तेरह सो दस यानिकि यह दश्चिड वाला चेत्र है 13010 में जीता था नेक्ष्ट कोच नहीं आपर करांती को किस से सम्बंदित है यह तो आप लोग मिला यह लेंगे तो देखिए पहली करांती तिलन से सम्बंदित है और ग्रे कारांती उर्वरक से सम्बंदी था ठीक है और य सब्सक्राइब और यहां पर काली क्रांथी पेट्रोलियम से सम्बंदित हो जाएगा ठीक है नेस्ट कोश्चन यहां पर देखते हैं टेर सो हम लोगों को जल्दी यल्दी कंप्रीट करना है यहां पर कराएं सन्युक्त राष्ट संग ने परियावरर कारेकरम द्वारा जारी वार्सिक फ्रंटियर रिपोर्ट 2022 के अंसार दुनिया का दूसरा सरवादिक दौनी प्रदूसर युक्त भारत का कौन सा सहर है तो यहां पर मुरादा बाद सही जवाब हो जाएगा और पाल चयात्री द्वारा सरवादिक लंबी यात्र का रिकार्ड किसका है तो 109 का सही जाओ जाएगा अफसन मर्भी यानि की मार्क वेंड हे का है यहां पर फिर कूटवाला कोश्चन आगया कत्षन वाला कहरा है पाश्चमी उत्तर प्रदेश के संदर्व में निमने लिकित कत्षनों में से कौन सा सही है पाला दे रहा है उत्तर प्रदेश का पाश्चमी स attending चेत्र अन चेत्रों की तुलना में अधिक विक्सित हैं सही ब तो देखिए हम लोग जितने भी कोशन दियें लगबग लगबग अधिकतर में ए और दो दोनों सभी होते आ रहे हैं नेश्ट कोशन यापर कहरा है निमनलखित में से कौन सा बाद उत्तर प्रदेश में नहीं है अडवा बदुवा अहरावरा बखेल खंड तो 111 में का जो सही जबाब हो जाएगा अफसर नमबर सी यानि कि जो बदुवा है या उत्तर प्रदेश में इस्तित नहीं है देख लिजिए अडवा कहां पर है मिर्जापूर में है और अहरावरा कहां पर है मिर्जापूर में है बदुवा बाका बिहार में है बगहल कंडव बलरामपूर उत्तर प्रदेश में इस्तित है और यहां पर मिलान करना है देवता और उनकी पहचान तो चलिए यहां पर यह एक्दम आसान कोश्चन सरसती जी किस स्सें मंदित हैं तो सर बीड़ा लिए रहाती है और सिर्थूल स्यू भागवान तिर्थूल लीता है ठीक है और विश्रू भागवान चकर लिए रहते हैं गड़ेज जी रसिय फंद अंता एक पर देखते हैं तो इस प्रकार से हमने एकदम सही लगाया था नेश्ट कोश्चन यहापर फिर देखिए अभी कतन और कारक वाला आ गया काराए एक गिलास पानी में नमक का गोल समरस होता है कारण पूरे इसे में विविन संगठन वाला गोल समरस होता है तो इसका जो सही जवाब हो सही परनतु आर गलत है कोश्चन 110 ठीक 113 का सहे जवाजाईगा अफसन न मबर यह रही चैनल जीकंटार गलत है कि कोश्चन नमर 14 करहा है भारत के संदर्व में निम्नलिकट कफ्रों में कौन सा साही है भारत 25 का सब से यहाथ जफा बादेस पान आ भारति यहां पर कहा रहा है एकस्कों चोथा अपसर भारत पूरी तरव उस्ट कठीवन दिया चेक्र में है SO यहांने कि दो और तीन भारत संसार का रिखा जहां हम इस पर करने से देखेंगे दो और तिन सही है जब हम ऐस प्रकास भारत का मैप देखते हैं तो यहां पर सिख गुजरात राज्थान मद्धे प्रदेश ठीक है और यहां पर जहार 50 जहार खंट लिए लिए उया पर त्रिपुरा और यह सब काठने वह करकर रएका जाती है टोटल कितने राजियों से आठ राजियों से जाती है इसका ट्रिक भी आए नेश्ट कोश्चन है एक सो पंद्रामा कह रहा है निमने लिखित में से कौन सा एक मौलिक करतब यह नहीं है तो देखिए यह कोश्चन आए तो इसको लेकर काफी लोग आपस में मतलब बीड़ गए थे कि इसका यह सायोगा यह सायोगा प्राकृतिक वातावर्ण की रच्छा यह समवर्धन करना और यहां पर राष्टगान का सम्मान करना यह भी मौलिक करतब यहां पर नहीं है पूछा द्यान रखना राष्टगान का सम्मान करना यह भी है और राष्टी महतुकी अस्मार को और अस्थानों की रच्छा करना सार्वजिनिक संपत्ति की सुरच्छा करना तो 115 का जो सई लता मंगेसकर जी से सम्वंदित कॉ lieu सिर्टक ए लंदन के रायल एलबोर्ट हाल में प्रष्थूति देने वाली वह प्रतं मलाकार थी बारति हैं अंतराश्ठी मन्च पर उंका प्रतं का तक है कि भारत का सोर्व उर्जा से संचालित प्रथम हवाई अड़ा है तो कोचीन हवाई यड़ा भारत का प्रथम सोरव ऊंचालित हैं नेस्ट कोचिन यह औरант का रहा है दस अप्रेल 2022 को घोसी इतनीती आयो के राज जे उर्जा और जलवाई सुचकांग के अंतरगत भारत के निमनलिकित में से सीर्स प्रदर्शन करने वाले तीन राज जी कौन से हैं तो इसका सही जबाब हो जाएगा जो गुजरात केरल और पंजाब टेक आपसल नमर नहीं किया था तो इसका सही जबाब हो जाएगा आपसल नमबर नीलम संजीव रेड़ी थे और यह निर्विरोध भी चुने गए थे आपको याद रखना होगा नेश्ट कोश्चन आपर है करायर निमनलिकित में से कौन साय एक सुमेलित नहीं है तो देखिए 120 में का जब ह पत्र से संबंदित नहीं है ठिक गया था मुप्रत गया क्या है एक अस्थान है भी यार में नेश्ट कोश्चन यहां पर है यह दिवस देदिया सही चुनना है तो देखिए हम लोग चुन लेते हैं 22 माई को क्या मनाया जाता है अंतराश्टी जयव विजता दिवस और यहा सब्सक्राण हो चुका है आप यहां पर चुन सकते हैं सही विकल्प आपस नमर डी यहां पर हो जाएगा नेश्ट कोश्चन यहां पर रहे है एक सो बाइसमा यह भी कूट से संबंदित दिया है अभी कता नेक है बीसमी सताबदी में निर्धनता है और इसका कारड़ राज जिसके पल्चोरुप इस मुद्य की गती मिली थी ठीक है तो कोश्चन नमर 122 का जो सही जवाब हम लोग देखेंगे तो आपसर नमर बी आयोग की अनुसार यहां पर सही है यह और आर दोनों सही है परन्तु आरे की सही ब्याक्या नहीं करता है ठीक है आयोग की अनुसार स अधिक्तम वरिगती दर्ज की गई है तो आंध्र प्रदेश में दर्ज की गई है कि नेस्ट कोश्चन आपर सलफा ड्रग निम नलिखित में से किस प्रकार की अवसधी है तो आप सब को पता होगा यह प्रति जिवाडू यानिकि एंटी जिवाडू अवसधी है 125 में का सही जवाब निकालना है हम को कहरा है सुची वन को मिलाना है सुची दो से स्वादेश का मतलब पत्रिका है और इसका प्रकाशन वर्स है तो देखिए यहाँ पर जब हम लोग मिलाएंगे तो स्वादेश पत्रिका गोरकपूर से निकलती थी भारत बंदू हाथरस से सत्यवाद दो के ताहत इसको किया गया था ठीक है तो आपसे नमबर डी यहाँ पर सही हो जाएगा देख सकते हैं नेक्ट कोश्चन है यहाँ पर यह भी कूट से है दचिर पूरे एसिया में इस्तित बोर्णियों दीप के संदर्व में निमनलिकित में से कौन सा सही है तो देखिए यह तीन देशों में विवाजी थे सही बात है इसकी उत्पति जो अला मुखी निच्छेप के द्वारा हुई है यह भी सही है 127 का बी जो इसका सही जवाब है यह होना चाहिए यह और दोस्त दोनों सही लेकिन आयोग ने इसका जवाब केवल एक ही माना है तो आप देख लिज हुआ है कि नेस्ट कोश्टन में कि इन इंडिया कारिकरम के संदर्में निम्रेलिकित कत्रों में कौन सा साही है इसको 2014 में प्रारम किया गया और यहांपर कर रहा है इसका उद्ध्यास बारत के कंपनीयों के वही निर्वार्ण रहेतू प्रोसां तता निवेस को सुगम बन कि यहां पर कर सेरसा को अपनी वीरता से प्रवावित करने वाले जैता और कुंपा किस अस्थान से संबंदित थे तो यह मारवार से संबंदित थे आपको याद रखना होगा करा इसमें कौन सा एक सुमेलित नहीं है तो देखिए इसका जो हम लोग मिलाएंगे तो इसपॉर्टिम यह सही है नियोप्रिन विसिष्ट रबड है आक्सी टोसीन यह एक हार्मोंस है पादफ हार्मोंस है ठीक है तो यहां पर सही जबाब हो जाएगा सुमेलित नहीं है तो आपसा नमबर भी सही हो जाएगा नेश्ट कोस्चन यहां पर देखेंगे हम लोग अभी देखिए कथन कूट वाला दे दिया पाला अभी कथन है लिग्मेटिक छेत्र में उत्पादक प्लव है अधिकता में व्रीदि करते हैं कारत लिम्नेटिक छेत्र पानी का खुला छेत्र होता है तो 131 का सही जबाब हो जाएगा आफसन B यानि कि A आर दोनों सही है लेकिन आर ए की ब्याख्या करता है आफसन नमबर B ठीक है नेश्ट कोस्चन यहां पर कर रहा है कि नई दिल्ली में किस परसिद इमारत को परधान मंत्री संग्रहलाय में परिवर्तित किया गया है तो आप सब को पता होगा बहुत ज्यादा सूर्खियों में था त्री मूर्ती भवान तो आफसन नमबर D यहां पर सही जबाब हो जाएगा अब नेक्ट कोस्चन यहां पर है सुमेलित करने वाला देखिये एसडीजी 10 में क्या है एसडीजी 13 में क्या है चौदम क्या है पंदर में क्या है तो चलिए बताते हैं आपको यहां पर अरे भाईया कहा भाग रहे हो भाई देखिए यहां पर SDG 10 में है असमानताओं से कमी से SDG 13 में है जलवाई परिवर्तन यानि क्लाइमेट एक्सन है सबको याद रखना होगा मैं अत्तपूर है SDG 14 में है 17 मतलब जल के नीचे जीवन SDG 15 में है भूमी पर जीवन तो SDG क्या सस्टेनेबल डवलपमेंट गोल यानि की सतत विकास लक्ष टोटल कितने हैं 17 विकास लक्ष हैं आपको याद रखना होगा और इसको 2030 तक पूरा करने का लक्ष है 134 में से कौन सा पदार्स जैवन निमनी करण है यानि कि किसको मिट्टी में मिला उला सकते हैं तो एक दम आसान कोश्चन 134 में का है आपसा नमबर B यानि कि उन बाकी प्लास्टिक है तो जल्दी नश्ट नहीं होता है काच की बोतल भी नहीं होती है अलूमीनियम फाइल भ समंदित राज्यों के निवेदन पर संसत द्वारा या फिर लोग सभा द्वारा या फिर संग लोग सेवा आयोग द्वारा या राज्य सभा द्वारा तो इसको बनाया जा सकता है जब समंदित राज्यों अपन निवेदन करें अपना निवेदन करें तब बनाया जा सकता ह है 35 का आपसर नमबर ए कि 136 में कह रहा है कि काला नुक्रम में ब्योस्टित कीजिए तता उनको लगाई यह सब क्या है यूद्दू अगरा दे दिया तो चलिए देखते हैं तो देखें यहां पर सकर खेड़ा का यूद्दूवा था 1724 में बेदरा का 1769 में फ्रांसीसियों की हार हुई थी और पोर्टर नौवा का यूद्दूद्धी का यूद्ध 845 में यहां पर ओजोन दिवस किस तिति को मनाया जाता है तो देख सकते हैं तिति वाला कोश्चन य बहुत ही फेवरेट है PCS का कोश्चन यूपी वाले तो 16 16 सितंबर को मनाया जाता है एक सो साइटी इसका सही जबाव जगा आपसर नमबर ए कि कह रहा है कि प्रसिद्ध रूर कोईला 233 देश से संबंदित है तो जर्मनी है सबको याद आपसर नमबर यहां पर सही हो जाए है तो देखिए यह जो रमेश्टा वड़कर थे गोवाज राज्य के और कुरता सिंग संद्वान पंजाब के और टीज सुब्रत्य सिंग मड़ीपूर के रितु खंडेरी बहुत चर्चा में थी उत्तराखंड से पर्थमा अंत्रीम राष्टी सरकार की घोषड़ा कब की गई थी तो 140 में का सब्सक्राइब हो जाएगा 24 सब्सक्राइब गोशड़ा हो गई थी नेस्ट कोश्चन यहां पर कह रहा है कौन सा एक देस अस्तल रूद्ध है यानि कि मालीजे कोई इस प्रकार से कंट्री है ठ चूरायत उसे काते हैं अस्तल रूद्ध देस तो इस प्रकार से कौन सा देस है तो यहां पर हो जाएगा बोलोविया जो है यहां अस्तल रूद्ध देस है यह दच्छिड अफ्रिका का देस है और दच्छिड अफ्रिका में दो ही देस हैं जो की अस्तल रूद्ध है ठीक ह और दे सकते हैं है आयसीस में खुबहू यहीं प्रश्ण पूछ आ गया था GO कार्बूरेटर किया जाता है पेट्रोल इंजन में ठीक है जैसे हम लोग बाइक वगएरे चलाते हैं किस से चलती पेट्रोल चलती कार्बूरेटर उसमें लगा रहाता है तो अपसने मड़ी यहां पर सही जबाब हो जाएगा किस मुगल सासक ने बनारस में संस्क्रित और हिंदी के महान बिद्वान कविंद्र आचारे सुरसती को राजकी संरच्छर प्रदान किया था तो एक सटरियसमें का सीज जबाब हो जाएगा साजहा ने किया था यहां पर फिर मिलान करने को दे दिया है तो चलिए यहां पर हम डायरेक्ट लोग हम लोग मिलान ही देख लेते हैं ठीक है तो देखिए भारती मज़ूर संग को भारती जनता पार्टी और यहां पर नेथनल ट्रेड यूनियन कांग्रेस बारती राष्टी कांग्रेस और य क्या बनता है क्यूबा में क्या होता है क्यूबा में सब को पता होगा कि तो देखेंगे हम लोग उसाका सूती वस्त्रों के लिए प्रसिद्ध है उसाका कहां पर है जापान में डेट्राइट मोटर वाहन के लिए प्रसिद्ध है क्यूबा सिगार के लिए प्रसिद्ध है और सा काला नुकर्व में बैवेवस्थित करना है तो देखिए व्येंस नााज्यासित हम लोग कर देते हैं संभिधान के भागचार ए में क्या है मौलिक करतब्र है और भाग 1 प्राहर में संग थासbn। उसका इसमें के जो सई जबाब हो जाएगा ए और दो दोनों देख लिजिए यहां पर भी कूट वाला कोशन है यहां पर भी दोनों सई है इतली में आयोजिन कराई गए थी और बारती टीम ने पाली बार इसमें रजत पदक जीत लिया था 48-वाइं पारेस्थित्की निकेत के अंत्र में निमनलिकित में से कौंधा सथा करता है जो संसाधन की उपयोग और है अधि का रियात्मक भून का सशान कर सकती है और दूसरा देरा प्रत्य अलग अस्ठान होता है तो यहां पर भी एक пару दोनों सब्सक्राइब है कुठ ठीक 148 में का एंचासमा कराए खान मंत्राल है कि वार्सी की रिपोर्ट 2021 के अंसार निम निल्कित में से कौन से दो राज्य बारत के लव ऐस के लिए प्रमुक उत्पादक है तो यहां पर एक और दो यानि की ओडिसा भी है और 36 गड़ भी है तो यहां पर 149 में का बी सही जवाब हो जाएगा एक और दो दोनों सही है पचासमा का रहा है पचासमा और आज का आखरी प्रशन का रहा है निम निल्कित में से कौन सा एक सुमेलित है भारत धर्म मंडल देव समाज पनारस रादास्वामी सलसंग और सनातन र अच्छडी सबाग कोलकाता में इस थित है ठीक आपसर नमर डी यहां पर सही जवाब हो जाएगा इस प्रकार से हमने डेड़ सो क्रोश्चन कंप्लीट कर दिये हैं यदि आप सी साइड जो हता है उसका भी कोश्चन पेपर यानि कि इस तरीके से साल्फ करना चाहते है तो जरूर कमेंट करिएगा इसके अलावा और भी प्रिविएस यह पेपर जैसे 2020 हो गया बीस हो गया इसका भी यदि आप लोग इसी तरीके से सलूशन चाहते हैं तो एक बार नीचे आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा बाकी UPPCS से किसी भी अपडेट से जुनने के ल रहें पड़ते रहें बढ़ते रहें जैए हिंदर